दुरगटना घटित होने के लिए सिर्फ दो वाहनों का आपस में टकराना ही जरूरी नहीं है कई बार अकेला वाहन भी खुद को दुरगटना ग्रस्त कर लेने के लिए पर्याप्त होता है यानि कई बार हमारी किसी वाहन से टकर नहीं होती लेकिन फिर भी हमारी ही बेवकूफी गलती की वजह से अच्छा खासा खामियाजा हमें भुगतना पड़ता है अब इसी वीडियो को देखिए यहाँ आप देखेंगे कि एक खाली पड़ी हुई सड़क दिखाई दे रही है कोई वाहन नहीं आ जा रहा है तभी सामने की तरफ से एक तेज रफ्तार अनियंतरत कार आती है और सड़क किनारे खड़े हुए पोल में टकरा जाती है टकर देखकर आप समझ सकते हैं कि गाड़ी के अंदर बैचे हुए लोगों का क्या हश्र हुआ होगा टकर इतनी जबरदस्त थी कि गाड़ी के आगे का हिस्सा पूरी तरह से शतिक्रस्थ हो गया जाहिर से बात है कार की स्पीड बहुत ज्यादा थी कार के आगे बढ़ने के तरीके से पता लग रहा है कि कार अनियंतरित हो गई चालक का कार की गती पर से नियंतरन हट गया जाहिर सी बात है या तो कार चालक को नीन की जपकी आ गई या फिर वो नशे में भी हो सकता है या गाड़ी की ब्रेक फिल हो सकते हैं वजह चाहे कोई भी हो लेकिन अच्छा खासा खामयाजाद शालक और गाड़ी में बैठे अन्ने लोगों को भूगतना पड़ा सेफ ड्राइविंग करें और दूसरों को भी सेफ रखें